हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय हिंदी के फुल ग्रीष्मकालीन अवकाश के गृह कार्य को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, दस ऐसे फलों की सूची बनाएं, यानी कि लिस्ट बनाएं, जिनमें आ, उ, औ, ई, आई तथा ए की मात्रा आती है तथा इन फलों के चित्र भी बनाएं। तो बच्चों ऐसे फल हैं सेब, केला, आम, नारियल, संतरा, पपीता, अनानास, अमरूद, तरबूज, अंगूर। सभी इनके चित्र भी बनाएंगे। क्वेश्चन है, निम्न रंगीन अक्षरों के साथ सही मात्रा लगाकर उचित शब्द बनाएं तथा जिस स्वर की मात्रा लगेगी उस पर सही निशान लगाएं। तो बच्चों फर्स्ट है कै में, तो यहाँ पर कै के बाद कौन सी मात्रा लगेगी? आ की, तो यहाँ पर क्या होगा? काम। नेक्स्ट है जह के बाद मात्रा लगाएंगे हम आई की, यानी कि झील। यहाँ पर है बच्चों कै में जे, तो यहाँ पर मैं के बाद मात्रा कौन सी लगेगी? आई की, कमीज। नेक्स्ट है छलका, छह के ऊपर कौन सी मात्रा लगेगी? ई की, छिलका। पल में पै के आगे कौन सी मात्रा लगेगी? तो पै पर ऊ की मात्रा लगेगी, पुल। नेक्स्ट है कसक, तो यहाँ पर कै पर कौन सी मात्रा लगेगी? री की मात्रा, कृषक। नेक्स्ट है कयल, कयल में कै पर कौन सी मात्रा लगाएंगे? ओ की मात्रा, कोयल। भया, भय पर कौन सी मात्रा लगाएंगे? ए की मात्रा, भैया। अब है बच्चों रामनवमी। रामनवमी के बारे में जानेंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि के दिन रामनवमी का त्योहार मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इसी दिन भगवान श्री राम का जन्म हुआ था, इसीलिए इस दिन को राम जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। राम जी के जन्म पर्व के कारण ही इस तिथि को रामनवमी कहा जाता है। अब बच्चों क्वेश्चन है, कक्कू माने कोयल होता है। आपके नाम का और आपके मम्मी पापा भाई बहन के नाम का क्या क्या अर्थ होता है पता करें और लिखें। तो सभी बच्चे अपने माता पिता और अपने नाम का अर्थ जानकर लिखेंगे। क्वेश्चन है, आपको लोग अलग अलग नामों से बुलाते हैं तो बताएं आपका प्यार वाला नाम, चिढ़ाने वाला नाम और दोस्तों का दिया नाम। तो सभी अपने अपने प्यार वाले नाम को लिखेंगे, चिढ़ाते आपको किस नाम से उस नाम को भी लिखेंगे और दोस्त आपको किस नाम से बुलाते हैं उसको भी लिखेंगे। नेक्स्ट है, पहले हिंदी वर्णमाला लिखें, फिर अपने परिवार के सभी सदस्यों के नाम लिखें और उनको वर्णमाला के अनुसार क्रम में लगाएं। तो बच्चों यहाँ पर हिंदी वर्णमाला है ए, आ, ई, आई, उ, औ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अहा, क, ख, ग, घ, अणे खाली, चा, छा, जा, झा, ये है बच्चों अणा खाली, टा ठा डा ढा, ये भी अणा खाली है। नेक्स्ट है ता था दा धा ना, पा फा बा भा मा, या रा ला वा शा, सा सा, हा छा, त्रि और गे ज्ञानी। तो बच्चों सभी अपने अपने घर के सदस्यों को नाम से लिखेंगे और उनके नाम के पहले अक्षर को क्रम में लगाएंगे। नेक्स्ट है नीचे दी गई तालिका से विभिन्न त्योहारों के छिपे हुए नामों को ढूंढो। तो बच्चों इस तालिका में कौन-कौन से त्योहार छिपे हैं? होली, गुरु पर्व, दिवाली, ईद, लोहड़ी, दशहरा और भाई दूज। नेक्स्ट क्वेश्चन है गर्मी के मौसम में आप कौन-कौन से फल खाते हो, उनके चित्र बनाकर नाम लिखो। तो गर्मी के मौसम में फल खाते हैं आम, तरबूज, अंगूर, केला, खरबूजा और पपीता। तो बच्चों आप इनके चित्र भी बनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपने बहुत सारे पेड़ देखे हैं, उन पेड़ों की पत्तियों को इकट्ठा करें और कॉपी में चिपकाकर उस पेड़ का नाम लिखें। इस काम में आप अपने घर के बड़ों की सहायता ले सकते हैं। तो बच्चों पहली जो पत्ती है वो किस पेड़ की है? आम की। ये पत्ती है अमरूद के पेड़ की। नेक्स्ट में है बच्चों सफेदा का पेड़ की पत्ती है ये, ये पत्ती है अशोक के पेड़ की। नेक्स्ट है नीम के पेड़ की। अब बच्चों हम जानेंगे ईद के बारे में। ईद उल फित्र या ईद उल फितर का त्यौहार रमजान के महीने के बाद आता है। इसे मीठी ईद भी कहते हैं। इस दिन मिठाइयाँ बनाई जाती हैं और लोग आपस में गले मिलते हैं। यह भाईचारे और प्रेम का त्यौहार है। क्वेश्चन है जिस प्रकार अंत्याक्षरी खेलते हैं उसी प्रकार शब्द लड़ी बनाकर खेलें व नए शब्दों को अपनी कॉपी में लिखें। तो बच्चे जैसे कि यहाँ पर रे से शुरू है राम, तो यहाँ पर जो अक्षर है ये मैं से खत्म हुआ है, तो अगला जो शब्द होगा वो मैं से लिखेंगे। मकान, मकान में अंतिम जो अक्षर है वो न है, तो इस प्रकार से हम शब्द लड़ी बनाएंगे। तो नेक्स्ट है नल, उसके बाद लोटा, टमाटर, रात, तना, नाम, माली। क्वेश्चन है गर्मी के मौसम में मुझे नींबू पानी बहुत पसंद है, आपको गर्मी में क्या पीना या खाना अच्छा लगता है वह लिखें। नींबू पानी बनाकर अपने माता-पिता व अन्य सदस्यों को पिलाएं। तो बच्चों गर्मी के मौसम में क्या-क्या अच्छा लगता है? आम, आम पन्ना, आम रस, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, खरबूजा, तरबूज, मैंगो शेक, गन्ने का रस आदि। क्वेश्चन है आपकी मम्मी दिन भर रसोई में काम करती हैं, आप आज सब्जी और सलाद काटने में उनकी सहायता करेंगे तथा आपको कैसा लगा यह आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। तो बच्चों आंसर है मुझे मम्मी के साथ सलाद और सब्जी काटने में बहुत मज़ा आया और मैंने सलाद व सब्जी काटना भी सीखा। अगली गतिविधि है यदि आपने कभी कोई पौधा लगाया है तो गर्मी में उसका बचाव किस तरीके से किया जाता है लिख कर बताएं, और यदि नहीं लगाया है तो एक पौधा लगाएं और यह पता करें कि गर्मी में उस पर क्या प्रभाव पड़ता है।
और उसे कैसे बचाया जाए? पौधे के साथ एक सेल्फी लेकर अपने अध्यापक को भेजें। तो बच्चे, इसका आंसर है हाँ, मैंने एक पौधा लगाया है। मैं उसे गर्मी से बचाने के लिए उसमें रोजाना पानी देती हूँ और उसे अधिक धूप से बचाती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वयं के बारे में तथा अपनी माँ के बारे में दो दो पंक्तियाँ लिखें। तो बच्चे, जैसे कि स्वयं के बारे में मेरा नाम राहुल है, तो सभी अपना यहाँ नाम लिखेंगे। मैं कक्षा तीन में पढ़ता हूँ, मेरी माताजी का नाम विनीता है, तो आप अपनी माताजी का नाम लिखेंगे। वह मेरा होमवर्क करवाने में मदद करती हैं। मेरी माँ मुझे बहुत प्यार करती है। क्वेश्चन है, कोरोना महामारी के बाद जब आप विद्यालय जाएंगे तो किसी भी बीमारी से बचने के लिए विद्यालय में क्या-क्या सावधानी रखेंगे? तो बच्चों, कोरोना महामारी के बाद जब मैं विद्यालय जाऊंगा तो मास्क पहनकर जाऊंगा, सैनिटाइजर साथ लेकर जाऊंगा, खांसते हुए छींकते समय रुमाल या कोहनी को मोड़कर मुंह पर रख लूंगा, दो गज दूरी बनाकर रखूंगा और किसी भी बच्चे से हाथ नहीं मिलाऊंगा आदि। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.